Hello friends, मैं हूं Jyoti Singh और आप देख रहे हैं Success Path. आज के इस वीडियो में हम एक Banking से रिलेटेड टॉपिक को यहाँ पर देखेंगे, पूरी अच्छी तरीके से समझने वाले हैं और ये टॉपिक इंपॉर्टेंट भी है आप सभी के लिए। इससे एग्जाम में रिलेटेड इससे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और ये जानना भी आपके लिए ज़रूरी है। तो चलिए हम देखते हैं। इस वीडियो को इन तक देखने के बाद उम्मीद है कि आपको ये टॉपिक अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएगा और इसमें डिफरेंस भी आप बता पाएंगे, इसमें क्या डिफरेंस है और इस जो भी टॉपिक मतलब है। तो इस वीडियो को इंटर जरूर देखिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए आज हम देखते हैं Banking से रिलेटेड एक टॉपिक को हम देखेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, जिसका नाम है Repo Rate और Reverse Repo Rate. आज हम Repo Rate और Reverse Repo Rate के बारे में देखेंगे। Repo Rate क्या होता है, Reverse Repo Rate क्या होता है, इन दोनों का मेन जो अर्थ है, मतलब है, वो क्या होता है, इसके बारे में हम समझेंगे और फिर इसको समझने के बाद आपको इन दोनों में डिफरेंस भी पता चल जाएगा। तो चलिए हम देखते हैं, स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक को। Repo Rate और Reverse Repo Rate आपका क्या है, इसका क्या मतलब है। तो सबसे पहले हम Repo Rate के बारे में जानेंगे। यहाँ पर आप ध्यान से देखिएगा, Repo Rate आपका क्या है, इसके बारे में हम पूरी डिटेल यहाँ पर देखने वाले हैं। तो चलिए हम देखते हैं Repo Rate आपका क्या है। जिस प्रकार किसी व्यक्ति को पैसे की जरूरत होती है और उसके अकाउंट में पैसा न होने पर वो बैंक से कर्ज लेता है, जिस पर ब्याज भी चुकानी पड़ती है। ऐसे ही बैंक भी अपनी ज़रूरत के अनुसार आरबीआई से उधार ले सकते हैं। यह कर्ज उन्हें जिस ब्याज दर के साथ चुकाना होता है उससे हम Repo Rate कहते हैं। कमर्शियल बैंक आरबीआई से कर्ज तब लेते हैं पैसे की कमी होती है जब उनके पास, और लोन की मांग अधिक होती है। इसलिए बाजार की मांग को पूरा करने के लिए वाणिज्यिक बैंक आरबीआई से पूंजी प्राप्त करने के लिए रेपो दर के अनुसार उधार लेते हैं। तो इसका क्या मतलब है, अभी हम देख लेते हैं। Repo Rate जो आपका है, जिस प्रकार कोई व्यक्ति, किसी व्यक्ति को अगर पैसे की ज़रूरत होती है तो वो बैंक से अपने अकाउंट से पैसा न होने पर वो बैंक से क्या लेता है, कर्ज लेता है। उसी प्रकार यदि बैंक के पास पैसे की कमी है तो अपनी ज़रूरत के अनुसार ऐसे बैंक भी अपनी ज़रूरत के अनुसार आरबीआई से उधार ले सकता है। यदि उसके पास यानी कि लोन की डिमांड ज़्यादा है, अगर जो भी बैंक में पैसे हैं वो कम पड़ गए हैं, तो वो अपने ज़रूरत के अनुसार आरबीआई से, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से उधार ले सकता है। यह कर्ज उससे कर्ज लेता है। यह कर्ज उन्हें जिस ब्याज दर के साथ चुकाना होता है, यानी कि जो कर्ज बैंक आरबीआई से लेता है और उस पर जो ब्याज उसको देनी पड़ती है, जिस ब्याज का दर जो होता है उसी को हम क्या कहते हैं, Repo Rate कहते हैं। यानी कि जिस प्रकार किसी व्यक्ति को अगर पैसे की ज़रूरत है, उसके अकाउंट में पैसे नहीं है, तो वो बैंक से उधार ले, बैंक से लोन वगैरह लेता है, उधार लेता है, कर्ज लेता है, तो उसी प्रकार वो उस पर उनको कुछ ब्याज देता है। इसी प्रकार बैंक के पास अगर लोन की ज़्यादा डिमांड होती है और बैंक में पैसे कम होते हैं तो बैंक भी आरबीआई से, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से पैसे उधार ले सकता है, कर्ज ले सकता है, कर्ज लेता है और वो जो पैसा लेता है उस पर उसको ब्याज देना पड़ता है। जो ब्याज की दर होती है उसी ब्याज की दर को जो बैंक आपका आरबीआई को देता है ब्याज की दर, ब्याज उसी ब्याज की दर को हम क्या करते हैं, Repo Rate कहते हैं। तो ये आपको Repo Rate यहाँ से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं Repo Rate का आम आदमी पर क्या असर पड़ता है। जो Repo Rate आपका है यानी कि जो बैंक आरबीआई से जो पैसे कर्ज के जो कर्ज लेता है और उस पर जो जो भी ब्याज की दर चुकाता है उसी को हम Repo Rate बोलते हैं। और Repo Rate का जो आम आदमी पर असर क्या पड़ता है इसके बारे में भी हम देख लेते हैं। चलिए देखते हैं, अगर बैंक को कम ब्याज दर पर आरबीआई से लोन मिलेगा उससे ग्राहकों को भी सस्ते ब्याज दर पर कर्ज मिलता है। यदि जो भी ब्याज की दर होगी, आरबीआई जो कर्ज देता है अगर उसमें ब्याज की दर कम रहेगी तो उससे ग्राहक यानी कि जो भी कस्टमर बैंक से पैसे उधार लेंगे, कर्ज लेंगे, उनको भी सस्ते ब्याज दर पर कर्ज मिल जाता है। अर्थात Repo Rate कम होने पर personal loan, home loan, car loan पर भी ब्याज देना कम, जो भी ब्याज है वो आपको कम देना पड़ेगा। यानी कि जब Repo Rate कम होगा तो आप जो बैंक से कर्ज लेते हैं उस पर आपको ब्याज कम देना पड़ेगा। अगर ऐसे ही अगर Repo Rate बढ़ता है तो आपसे भी बैंक ब्याज अधिक वसूलेंगे। यानी कि जो Repo Rate का आम आदमी पर जो असर है वो भी हम देख सकते हैं कि जो Repo Rate है, यदि बैंक जो आरबीआई से कर्ज लेता है अगर उस पर Repo Rate अधिक होता है उसके, यानी कि जो भी ब्याज देता है अगर अधिक देना पड़ता है तो जो आम आदमी है, जो आम आदमी बैंक से कर्ज लेते हैं उनको भी ब्याज अधिक देना पड़ेगा। यदि Repo Rate आपका कम देना पड़ता है, जो भी बैंक आरबीआई से उधार लेता है, कर्ज लेता है पैसे, तो बैंक अगर कम Repo Rate पे जो भी आरबीआई को देता है, जो भी उसका ब्याज है कम देता है, तो जो आम आदमी है उसको भी, जो आम आदमी भी जो बैंक से कर्ज लेगा उस कर्ज पर उसको भी कम ब्याज देना पड़ेगा। यानी कि Repo Rate का आम आदमी पर सीधा सीधा असर पड़ता है। Repo Rate कम होगा तो ब्याज आपको भी कम देना पड़ेगा बैंक को, अगर Repo Rate अधिक है तो आपको भी ब्याज अधिक देना पड़ेगा। नेक्स्ट हम देखते हैं Reverse Repo Rate kya hai। Repo Rate तो हम समझ लिए कि जो भी बैंक आरबीआई से कर्ज लेता है उस पर जो उसको ब्याज देता है उसी को हम Repo Rate बोलते हैं। Reverse Repo Rate के बारे में हम देखते हैं, Reverse Repo Rate आपका क्या होता है, चलिए देखते हैं। जब कमर्शियल बैंक दिन भर के काम काज के बाद बची हुई रकम को आरबीआई के पास जमा कर देता है तो जिस पर आरबीआई बैंक को ब्याज देती है। कमर्शियल बैंक के द्वारा रखी गई इस रकम पर जिस ब्याज दर पर आरबीआई ब्याज देता है उसे ही हम क्या कहते हैं, उसे ही हम Reverse Repo Rate कहते हैं। यह हमेशा Repo Rate से कम होता है।
यानी कि यदि बैंक के पास जो पैसे होते हैं दिन भर के काम के बाद जो पैसे बचते हैं उसे बैंक क्या करता है, आरबीआई के कर देता है, जिससे उसको कुछ ब्याज मिलता रहता है। तो यदि इस पे जो आपका जो आरबीआई आपको बैंक को जो ब्याज देता है पैसे जमा करने के लिए, तो वही हमारा क्या कहलाता है, Reverse Repo Rate कहलाता है। और रिवर्स रेपो Repo Rate जो आपका होता है यह हमेशा Repo Rate से कम होता है। चलिए हम आगे देखते हैं आम आदमी पर Reverse Repo Rate में बदलाव का असर। यानी कि रे, Repo Rate का तो हम देख लिए क्या असर पड़ रहा है, अब Reverse Repo Rate का हम देखेंगे कि आम आदमी पर क्या असर पड़ता है। देखिए, जब कभी बैंकों के पास नकद ज़्यादा हो जाता है तो देश में महंगाई बढ़ने का खतरा भी बढ़ जाता है। ऐसे में आरबीआई Reverse Repo Rate बढ़ा देता है, जिससे कमर्शियल बैंक ज़्यादा से ज़्यादा रकम आरबीआई के पास ब्याज कमाने के लिए रख दे, जिससे बैंकों के पास बाजार में बांटने के लिए कम रकम रह जाती है और महंगाई का खतरा कम हो जाता है। यानी कि जो रिवर्स रेपो Repo Rate का जो असर है आम आदमी पर वो कैसे पड़ेगा, यदि बैंक के पास बहुत ज़्यादा पैसे हो जाते हैं तो महंगाई भी आपकी बढ़ जाती है, पैसे वो ज़्यादा लोन वगैरह देने लगेगा। तो जो पैसे अगर ज़्यादा हैं और वो क्या करता है, इस उस टाइम पे आरबीआई जो है जो Repo Rate और Reverse Repo Rate देता है बैंक को, उसका जो दर है वो बढ़ा देता है, यानी कि ज़्यादा ब्याज देने लगता है। तो इसके ब्याज को लेने के लिए, ज़्यादा ब्याज को लेने के लिए जो भी बैंक है वो अपने जो पैसे हैं आरबीआई के पास ज़्यादा से ज़्यादा जमा कर देते हैं। इससे क्या होता है, बैंक के पास पैसे कम बचते हैं और वो बाजार में कम पैसे बांट पाएगा, लोगों को कम पैसे कर्ज दे पाएगा और इससे जो आपकी है महंगाई का खतरा भी कम हो जाता है। तो चलिए हम एक बार और समझ लेते हैं repo rate reverse repo rate को। ऐसे जनरली क्या होता है, Repo Rate आप समझ लिए कि यदि बैंक के पास जो पैसे कम है तो वो आरबीआई से, जैसे आप आपके पास अगर पैसों की ज़रूरत होती है तो आप बैंक से कर्ज लेते हैं, आपके अकाउंट में पैसे नहीं है तो तो हम क्या करते हैं उस पर कुछ ब्याज देते हैं। इसी तरीके से जो बैंक है, अगर बैंक के पास भी पैसे की कमी है, अगर डिमांड ज़्यादा है लोन वगैरह की, तो बैंक भी आरबीआई से कर्ज ले सकता है और उस कर्ज पे जो ब्याज देता है आरबीआई को, उसी को हम Repo Rate बोलते हैं। और इसी तरीके से यदि बैंक के पास पैसे अधिक हो जाते हैं तो बैंक क्या करता है, बैंक अपने सभी पैसे जो बचे हुए पैसे आरबीआई के पास जमा करता है ब्याज के लिए, कुछ ब्याज उसको मिलता रहता है। लेकिन जब बहुत ज़्यादा पैसे हो जाते हैं बैंक में तो महंगाई बढ़ने का खतरा रहता है, तो उस पैसे को आरबीआई के पास जमा करने के लिए आरबीआई क्या करता है, वो Reverse Repo Rate का जो ब्याज है वो आपका बढ़ा देता है, जिससे कि बैंक वाले पैसे अपना ज़्यादा से ज़्यादा आरबीआई में जमा करें और उनको वहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा ब्याज मिल सके। तो ज़्यादा ब्याज लेने के लिए बैंक क्या करता है, अगर ज़्यादा पैसे है तो आरबीआई में ज़्यादा से ज़्यादा पैसे जमा कर देता है। इससे बैंक के पास पैसे भी कम हो जाते हैं और जो भी महंगाई बढ़ने का जो खतरा होता है वो कम होता है। तो आप समझ सकते हैं कि जो Repo Rate अगर बढ़ेगा तो आपको भी, क्योंकि जब बैंक अधिक कर्ज अधिक ब्याज देगा अपने कर्ज पे आरबीआई को, तो आपको भी जो कर्ज दिया है उस पर अधिक ब्याज देना पड़ेगा आपको, आपको बैंक को अधिक ब्याज देना पड़ेगा। तो इसका सीधा सीधा असर है कि Repo Rate अगर बढ़ेगा तो आपका भी जो आप जो कर्ज लिए बैंक से उसको भी ब्याज आपको अधिक देना पड़ेगा बैंक को। अगर Repo Rate कम है तो आपको भी ब्याज कम देना पड़ेगा।
तो ये था आपका Repo Rate और Reverse Repo Rate. इसी तरह की और वीडियोस के लिए आप चैनल पर बने रहिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।